नमस्कार साथियों, आप सभी साथियों का सरोकार के इस ऑनलाइन मंच पर हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। बिल्कुल, तो आज हम आपके बीच में आ चुके हैं कंप्यूटर की एक और बेहतरीन क्लास लेकर के। तो बिल्कुल मेरे साथ में सभी साथी जुड़ जाइए और अपनी जो तैयारी है इस तैयारी को बेहतर बनाने के लिए, इस तैयारी को शानदार बनाने के लिए बिल्कुल आपको पेन और कॉपी मेरे साथ आपने साथ में रखना होगा और मेरे साथ साथ में नोट्स बनाने होंगे, अच्छी तरह से समझना होगा। जहाँ पर भी कोई दिक्कत है बिल्कुल आपको यहाँ पर मुझे बताना होगा। तो एक बार जो सभी साथी है, ये सभी साथी से मैं कहना चाहूँगा कि कल की जो हमने क्लास पढ़ी थी वो बिल्कुल एक नॉर्मल क्लास यानी बेसिक से हमने बिल्कुल जीरो से हमने स्टार्ट किया था, ठीक है ना। और जीरो से हमने जो स्टार्ट किया था साथियों, हमने यहाँ पर जाना था, हमने यानी इन सभी के बारे में डिटेल से जाना था कि कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर जो है आ, क्या है, कंप्यूटर आ, जो है वो कौन सी मशीन है। तो इन सभी के बारे में हमने उसकी परिभाषा जानी थी। हमने ये जाना था कि कंप्यूटर जो है, इस कंप्यूटर वर्ड का जो है उत्पत्ति कहाँ से हुई है, इस कंप्यूटर वर्ड को कहाँ से लिया गया था, कौन सी लैंग्वेज से इससे लिया गया था। तो इन सभी के बारे में हमने कल बात करी थी। आज हम एक बार इसका रिवीजन करेंगे। हमने दोस्तों सबसे पहले जाना था कि ये जो कंप्यूटर वर्ड है, इस कंप्यूटर वर्ड की जो उत्पत्ति हुई है वो हुई है अंग्रेजी भाषा, और अंग्रेजी भाषा का एक वर्ड है कंप्यूटर, और इसी से ही इस कंप्यूटर की उत्पत्ति हुई है। आगे हम बात करते हैं कि जो कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर को हिंदी में कहा जाता है संगणक, ठीक है ना। और इसको जो बनाया गया था वो बनाया गया था तो इसका प्राथमिक उद्देश्य था वो था शीघ्र गणना करना। आगे हमने बात करी थी इसकी परिभाषा के संबंध में, तो इसकी जो परिभाषा है वो एक सिंपल सी परिभाषा है। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जिसमें इनपुट के रूप में रो डेटा डाला जाता है, उस पर प्रोसेस होती है और प्रोसेस होने के बाद में हमें एक अर्थपूर्ण सूचना प्राप्त होती है, ठीक है। आगे हमने जाना था कि रो डेटा क्या है, तो रो डेटा यानी आंकड़े होते हैं। आंकड़े क्या हैं? कच्चे तथ्य व सूचनाओं का अव्यवस्थित संकलन, ठीक है, वो डेटा कहलाते हैं। कौन कौन से होते हैं डेटा? डेटा हमारे सारे अल्फाबेट, सारे न्यूमेरिक्स, सिंबल्स, वॉइस, ये सभी डेटा के प्रकार होते हैं, डेटा के अंतर्गत आते हैं। अब डेटा के दो प्रकार हमने यहाँ पर जाने थे, एक होता है अल्फा न्यूमेरिकल या नॉन न्यूमेरिकल डेटा, और सेकंड है वो है numerical data. Alpha numerical data के अंतर्गत साथियों हमने यहाँ पर जाना था कि किसी भी अगर व्यक्ति है, कोई पर्सन है, कोई कर्मचारी है, उसका अगर हमें नाम जानना होगा तो वो नाम जानेंगे हम किसके अंतर्गत, अल्फा न्यूमेरिकल।
यानी वो डेटा आएगा वो अल्फा न्यूमेरिकल के अंतर्गत आएगा, उसका एड्रेस, उसके बैंक अकाउंट नंबर, उसका आधार नंबर, उसका पैन कार्ड नंबर इत्यादि, ये सभी के सभी किसके अंतर्गत आते हैं? ये आते हैं अल्फा न्यूमेरिकल डेटा के अंतर्गत या नॉन न्यूमेरिकल डेटा के अंतर्गत। इसके बाद में जो सेकंड है वो है न्यूमेरिकल डेटा। अब ये न्यूमेरिकल डेटा क्या है, यानी वे डेटा जिस पर गणितीय गणना लागू होती हो, वे सभी डेटा इस न्यूमेरिकल डेटा के अंतर्गत आते हैं। कौन-कौन से? हमारी सैलरी, हमारा बैंक बैलेंस, रिजल्ट, ये सभी के सभी किसके अंतर्गत आते हैं? ये न्यूमेरिकल डेटा के अंतर्गत आते हैं। यहाँ तक ही हमने कल यहाँ पर बात करी थी। आज जो है, आज हम इसके आगे बिल्कुल यहाँ पर आज हम इसके आगे बात करेंगे, है ना। यहाँ तक हमने बात करी थी, अब आज हम इसके आगे चर्चा करेंगे। बिल्कुल साथियों, आज हम चलते हैं आगे, ठीक है? आगे यानी कल की क्लास को हम आगे बढ़ाते हुए आगे हम आज बढ़ते हैं। साथियों, अगर मैं आपसे बात करता हूँ, अगर मैं हाँ यहाँ पर आपसे बात करता हूँ कि ये जो डेटा है वो डेटा के बारे में हमने यहाँ पर बात करी थी, ठीक है। और इंफॉर्मेशंस के बारे में आज हम यहाँ पर जानेंगे कि सूचना क्या होती है, इंफॉर्मेशन क्या होती, सूचना क्या होती है। तो कंप्यूटर द्वारा प्रोसेस किया गया वह डेटा, ठीक है, ये इंफॉर्मेशंस किसे कहते हैं, तो यहाँ पर आप बिल्कुल जानेंगे कि इंफॉर्मेशंस क्या है। बिल्कुल यहाँ पर आप लिखो, लिखो इसको कि कंप्यूटर द्वारा, कंप्यूटर द्वारा द्वारा प्रोसेस, कंप्यूटर द्वारा प्रोसेस किया गया, प्रोसेस किया गया, प्रोसेस किया गया वह डेटा, प्रोसेस किया गया वह डेटा जिससे, जिससे, जिससे एक निश्चित अर्थ, जिससे एक निश्चित अर्थ की प्राप्ति होती है, निश्चित अर्थ की प्राप्ति होती है, निश्चित अर्थ की प्राप्ति होती है।
होती है सूचना कहलाती है। वो क्या कहलाती है साथियों? वो सूचना कहलाती है। वो क्या कहलाती है? वो सूचना कहलाती है। ठीक है, यानी कंप्यूटर द्वारा प्रोसेस किया गया वह डेटा जिससे एक निश्चित अर्थ की प्राप्ति होती है, वो क्या कहलाती है? वो कहलाती है सूचना। ये हमने इसकी कल जो परिभाषा पढ़ी थी उस परिभाषा के संबंध में हमने यहाँ पर जाना था। इसकी एक और परिभाषा है, एक बार जो है कंप्यूटर, ये इसका क्वेश्चंस आया था और वो क्वेश्चंस किस तरह से था, इस क्वेश्चंस के बारे में हम यहाँ पर जानेंगे। ठीक है, इस क्वेश्चंस के बारे में हम यहाँ पर जानेंगे। एक क्वेश्चंस आया था कि कंप्यूटर, कंप्यूटर होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शंस के बारे में अगर हम यहाँ पर जानें तो इनका जो ऑप्शंस था वो था सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक मशीन, इलेक्ट्रॉनिक मशीन, ठीक है, और बी ऑप्शंस पर था डेटा प्रोसेसर, नंबर जो सी ऑप्शंस है इस पे था प्रोग्रामेबल मशीन, प्रोग्रामेबल मशीन, और नंबर जो डी ऑप्शंस है इस पर था ऑल ऑफ। ये ऑप्शंस थे तीनों options, electronic machine, data processor और प्रोग्रामेबल मशीन। तो इसका जो आंसर्स होगा वो आंसर्स कौन सा होगा? तो आंसर्स आपको पता है, इसका आंसर्स होगा साथियों नंबर डी ऑप्शंस, ये सभी, ये जो नंबर डी ऑप्शंस है ये इसका करेक्ट आंसर्स होगा, ठीक है, ऑल ऑफ दीज यानी सभी। अब हमने यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स के बारे में तो यहाँ पर पढ़ लिया है, लेकिन ये डेटा प्रोसेसर इसे क्यों कहा गया है और प्रोग्रामेबल मशीन क्यों कहा गया है, इसी के बारे में अब हम यहाँ पर जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इसको डेटा प्रोसेसर क्यों कहा गया है, इसी के संबंध में इसकी एक और जो परिभाषा है वो परिभाषा यहाँ से निकलती है, ठीक है ना। वो कौन सी परिभाषा है?
कंप्यूटर कंप्यूटर डेटा को डेटा को प्रोसेस करके प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन में चेंज करता है। कंप्यूटर डेटा को प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन में चेंज करता है, इंफॉर्मेशन में चेंज करता है, इंफॉर्मेशन में चेंज करता है। इसीलिए इसीलिए कंप्यूटर को इसीलिए कंप्यूटर को डेटा प्रोसेसर, इसीलिए कंप्यूटर को डेटा प्रोसेसर, इसीलिए कंप्यूटर को डेटा प्रोसेसर भी कहा गया है, इसीलिए कंप्यूटर को डेटा प्रोसेसर भी कहा गया है। यानी जो हमारा कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर के अंतर्गत हम डेटा डालेंगे और डेटा डालने के बाद में वो प्रोसेस करता है और प्रोसेस करने के बाद में हमें एक इंफॉर्मेशन प्रदान करता है। तो ये जो सारी प्रक्रिया है, ये सारी की सारी जो प्रक्रिया है, इसी सारी प्रक्रिया की वजह से ही कंप्यूटर को क्या कहा गया है, डेटा प्रोसेसर। किस तरह से यहाँ पर हम जानेंगे, हमने जो कंप्यूटर के अंतर्गत हमें कोई भी अगर हमें कार्य करना है तो हमें यानी इस कंप्यूटर के अंतर्गत डेटा डालना होता है और डेटा हमने जैसे ही डाला तो डेटा डालने के बाद पर इस पर प्रोसेसिंग होती है, इस पर प्रोसेसिंग होती है और प्रोसेसिंग होने के बाद में हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है, हमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन प्राप्त होती है। तो ये जो सारी प्रक्रिया है, इसी सारी प्रक्रिया की वजह से ही या इसी कारण कंप्यूटर को कहा गया है डेटा प्रोसेसर। इसी कारण कंप्यूटर को क्या कहा गया है साथियों, डेटा प्रोसेसर। दूसरा इसका यहाँ पर एक और हमने यहाँ पर इसका मीनिंग जाना था कि कंप्यूटर को हमने डेटा प्रोसेसर के बारे में हमने यहाँ पर जाना है। अब यहाँ पर हमने जाना है कि कंप्यूटर को प्रोग्रामेबल मशीन भी कहा है। तो ये प्रोग्रामेबल मशीन क्या होती है, इसी के संबंध में अब हम यहाँ पर बात करेंगे, है ना, कि इसे प्रोग्रामेबल मशीन क्यों कहा गया है। तो यहाँ पर आप फिर से हम इसकी एक और परिभाषा हम पढ़ेंगे कि कंप्यूटर में क्या होता है। कंप्यूटर में हर कार्य करने के लिए, हर कार्य कैसे है कि यानी अगर हम यहाँ पर जाने तो कंप्यूटर में, कंप्यूटर में प्रत्येक कार्य को, प्रत्येक कार्य को करने के लिए, प्रत्येक कार्य को करने के लिए अलग-अलग, प्रत्येक कार्य को करने के लिए अलग-अलग, अलग-अलग प्रोग्राम की, अलग-अलग प्रोग्राम की आवश्यकता, अलग-अलग प्रोग्राम की आवश्यकता होती है, अलग-अलग प्रोग्राम की आवश्यकता होती है। इसीलिए, इसीलिए कंप्यूटर को, इसीलिए कंप्यूटर को प्रोग्रामेबल मशीन, प्रोग्रामेबल मशीन, इसीलिए कंप्यूटर को प्रोग्रामेबल मशीन भी कहा गया है, प्रोग्रामेबल मशीन भी कहा गया है। यानी हमें कंप्यूटर में अगर कार्य करने हैं, कार्य वो कार्य कौन-कौन से कार्य करने हैं, अगर हमें यहाँ पर डॉक्यूमेंट से संबंधित कार्य करने हैं, ठीक है, अगर हमें डॉक्यूमेंट से संबंधित कार्य करने हैं, अगर हम यहाँ पर कहें कि हमें सीट से संबंधित कार्य करने हैं, अगर हम यहाँ पर कहें कि हमें कोई प्रेजेंटेशंस तैयार करनी है, ठीक है, या अगर हम कहें कि हमें कोई वीडियोस देखनी है या वीडियोस हम देखते हैं कि हम कहें कि हमें फोटोज से संबंधित कार्य करनी है, इमेज से संबंधित कार्य करनी है, तो उन सभी कार्यों को करने के लिए अलग-अलग प्रोग्राम की आवश्यकता होती है। किस तरह से यहाँ पर हम जानेंगे कि अगर हमें डॉक्यूमेंट से संबंधित कार्य करने होंगे तो हमें एम एस वर्ड, हमें एम एस वर्ड पर कार्य करना होता है। अगर हमें सीट से संबंधित कार्य करने हैं तो सीट से संबंधित जो कार्य करते हैं कार्य हमें एक्सेल पर करना होता है। और हमें पीपीटी से संबंधित अगर कोई कार्य करने हैं तो वो जो कार्य है वो हम पावर पॉइंट पर करते हैं। वो जो कार्य किया जाता है वो पावर पॉइंट पर किया जाता है। या हम कहे, ठीक है ना, या हम कहे कि हमें, हमें किसी भी हमारी एक कंपनी है और उस कंपनी का, ठीक है, उस कंपनी का यानी अगर हमें क्या करना है, अकाउंट्स को मेंटेन करना है, अकाउंट्स को मेंटेन करना है तो अकाउंट्स को मेंटेन करने के लिए हमें जो आवश्यकता होगी वो कौन सा प्रोग्राम होगा, वो होगा साथियों टैली। टैली एप्लीकेशंस की हमें आवश्यकता होती है। तो इन सभी प्रकार के कार्यों को करने के लिए अलग-अलग प्रोग्राम की आवश्यकता होती है। इसीलिए कंप्यूटर को कौन सी मशीन भी कहा गया है, प्रोग्रामेबल मशीन भी कहा गया है। आपको ये ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो ये हमने इसकी परिभाषा लगभग तीन परिभाषा पढ़ी है। इसकी एक और इंपॉर्टेंट परिभाषा है और वो परिभाषा कौन सी है साथियों कि कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक, कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है, मशीन है जो, जो गणितीय गणनाएँ, जो, जो गणितीय गणनाएँ व तार्किक, जो गणितीय गणनाएँ व तार्किक गणनाएँ, जो गणितीय गणनाएं वह तार्किक गणनाएं करता है। यानी हमारा जो कंप्यूटर है वो एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है। तो सर हमें क्या हुआ, इलेक्ट्रॉनिक मशीन है तो वो गणितीय गणनाएं करता है। सर इसमें कौन सी बड़ी बात है, हमारी जो गणितीय गणनाएं हैं वो गणितीय गणनाएं तो हमारा कैलकुलेटर भी करता है, तो फिर हम कंप्यूटर को ही क्यों पढ़ें, इसकी परिभाषा को हम क्यों जानें। तो साथियों यहाँ पर दो, अगर हम कहें कि यहाँ पर दो प्रकार की गणनाएं यहाँ पर हमारे सामने आई है, एक है गणितीय गणनाएं और एक है तार्किक गणनाएं। ये तार्किक गणनाएं कौन सी होती है, गणितीय गणनाएं कौन सी होती है। गणितीय जो गणनाएं होती है इन सभी गणनाओं को आप यहाँ पर जानती हो, ठीक है। और ये जो तार्किक गणनाएं होती है, ये तार्किक गणनाएं कौन सी होती है इसके बारे में हम यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। ये गणितीय गणनाएं और ये तार्किक गणनाएं। गणितीय गणनाएं कौन सी गणना होती है साथियों, अगर हम कहें कि अगर हमें यहाँ पर जोड़ करना है, हमें बाकी करनी है, हमें गुणा करना है और हमें भाग देना है, ये सभी जो गणनाएं होती है ये गणितीय गणनाएं होती है। जबकि जो तार्किक गणनाएं होती है, जो लॉजिकल कैलकुलेशंस होती है, वो ये होती है, ठीक है। ये सभी जो कैलकुलेशंस है, ये कैलकुलेशंस कौन सी कैलकुलेशंस होती है, ये होती है लॉजिकल कैलकुलेशंस। अब लॉजिकल कैलकुलेशंस किस प्रकार से होती है, हम आपसे कहेंगे, आप हमें बताइए, आपके सामने दो अंक यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है, दो अंक यहाँ पर दिए गए हैं और इन दोनों अंकों में से कौन सा अंक बड़ा है, तो आप कहोगे सर इसमें जो बड़ा है वो कौन सा बड़ा है, ये बड़ा है 950। तो हमें मालूम चलता है 950 बड़ा है। इसी जो ये कैलकुलेशंस है, इसी कैलकुलेशंस हम कहते हैं तार्किक गणनाएं, लॉजिकल कैलकुलेशंस, यानी लॉजिक लगा करके जो गणनाएं की जाती है वो सभी कैलकुलेशंस कौन सी कैलकुलेशंस होती है, वो होती है तार्किक गणनाएं। इनको आपको ध्यान में रखना है। ये इसका एक बेसिक सा हमने यहाँ पर इंट्रोडक्शन से जाना है। अब हम जानेंगे कि ये जो कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर का विकास कैसे हुआ, यानी जो कंप्यूटर हम वर्तमान में देखते हैं, कौन सा कंप्यूटर हम वर्तमान में देखते हैं कि हमने सर ये वाला जो कंप्यूटर है हम तो इसी कंप्यूटर को देखते हैं, ठीक है ना, ये हमारा जो कंप्यूटर है इसी कंप्यूटर को हम देखते हैं। हमारा मॉनिटर हो गया, हमारा कीबोर्ड हो गया, ये माउस हो गया, ये सीपीयू कैबिनेट हो गया, ठीक है ना। तो ये जो स्पीकर्स हो गए, ये सभी जो हम इस कंप्यूटर को वर्तमान में देखते हैं, तो क्या सर ये ही कंप्यूटर पहले बना था या पहले कोई दूसरा था? यानी वर्तमान के अंतर्गत अगर हम देखते हैं कि वर्तमान के अंतर्गत जो इसकी डिजाइन है, क्या यही डिजाइन पहले थी या फिर इससे भिन्न थी? अगर भिन्न थी तो कौन सी डिजाइन थी, उन सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे आज के इस सेशन के अंतर्गत। साथियों आपको ध्यान में रखना है, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है ना, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर हम जानेंगे कि कंप्यूटर का जब सबसे पहले विकास हुआ था, ठीक है, कि इसका विकास कैसे हुआ सर और इसका इतिहास क्या है, इसके बारे में हमें थोड़ी जानकारी प्रदान करो। तो अब हम इसके इतिहास एवं इसके विकास के बारे में ही हम यहाँ पर जानेंगे, ठीक है, इसके इतिहास के बारे में और इसके विकास के बारे में ही हम यहाँ पर जानकारी प्राप्त करेंगे कि इसका इतिहास क्या है और इसका विकास क्या है, ठीक है, इसी के बारे में हम यहाँ पर जानेंगे। हेडिंग डालो आप, इतिहास एवं विकास। साथियों अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ आपसे कि ये सब मैंने आपको कल की क्लास के अंतर्गत बताया है कि कंप्यूटर को जो बनाया गया था तो इसका प्राथमिक उद्देश्य था वो एक ही था, शीघ्र गणना करना, यानी कोई ऐसा यंत्र बने जिससे हमारी कैलकुलेशंस आसान हो जाए। अब ये जो जरूरत पड़ी तो जरूरत पड़ने पर आविश-, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। जब जब आवश्यकता पड़ी है तो नए नए आविष्कार हुए हैं। जब कैलकुलेशंस की आवश्यकता पड़ी तो कैलकुलेशंस की आवश्यकता पड़ने पर एक यंत्र बनाया और उस यंत्र को अगर हम कहें, ठीक है ना, वो यंत्र कैसा था, एक, अ, अगर हम कहें हमारे देसी भाषा में, हमारे भारत की भाषा में, तो एक जुगाड़ बनाया था। तो जुगाड़ का ब-, बना कब था, तो वो जुगाड़ बना था साथियों करीब तीन हजार वर्ष पूर्व। तीन हजार जो वर्ष पूर्व है एक देश था और उस देश का नाम है मेसोपोटामिया। मेसोपोटामिया, ये जो मेसोपोटामिया एक देश था पहले, उस मेसोपोटामिया के जो लोग थे, इन लोगों ने, मेसोपोटामिया के लोगों ने अनजाने में एक गणना यंत्र की नींव रखी, यानी अनजाने में एक गणना यंत्र, अनजाने में एक गणना यंत्र, एक गणना यंत्र, एक गणना यंत्र की नींव रखी।
एक गणना यंत्र की नींव रखी करीब तीन हजार वर्ष पूर्व। देश कौन सा था? मेसोपोटामिया के लोगों ने। कौन सा यंत्र है आपको ध्यान में रखना है? गणना यंत्र। ध्यान रखना साथियों, यहाँ पर कंप्यूटर नहीं है, कौन सा यंत्र है? गणना यंत्र की नींव रखी। अब ये यंत्र कैसा था? तो ये एक सिंपल यंत्र था। सिंपल यंत्र कैसे? एक लकड़ी का फ्रेम, और लकड़ी का जो फ्रेम है उस लकड़ी के फ्रेम पर कुछ विभिन्न प्रकार की जो डिजाइन है वो डिजाइनें बनाई। सिंपल सी डिजाइन कौन सी थी? कुछ डिजाइन नहीं थी, बस एक लकड़ी का फ्रेम बनाया और फ्रेम बना कर के उन पर तार लगाए कुछ इस तरह के, और तार लगाने के बाद में उस पर मनके लगा दिए, मणिये लगा दिए। तो लगाने के बाद में इससे ही कैलकुलेशंस करना प्रारंभ कर दिया था। लेकिन ये थोड़ा डिफिकल्ट था, ये आसान नहीं था। अब ये जब इससे कैलकुलेशंस करना प्रारंभ कर दिया था, तो कैलकुलेशंस करना प्रारंभ कर दिया था, तो साथियों अब आप फिर बाद में धीरे धीरे इसी से कैलकुलेशंस करना प्रारंभ कर दिया था। अब आप सभी जो है इन सभी के मन में एक क्वेश्चन उठ रहा होगा कि सर काश हमारा भारत इसमें होता कि भारत के लोगों ने गणना यंत्र की नींव रखी। साथियों मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारे देश के जितने भी आ, जो विद्वान लोग हैं या बुजुर्ग लोग हैं, हम देखते हैं कि उन्हें किसी भी प्रकार की कैलकुलेशंस की आवश्यकता नहीं पड़ती। उनकी कैलकुलेशंस है वो कैलकुलेशंस सटीक कैलकुलेशंस है हमारे जो हिंदी कैलेंडर के अनुसार। ठीक है, यानी हम देखते हैं कि हमारे जो हिंदी जो कैलेंडर चलता है, इस हिंदी कैलेंडर के अंतर्गत सारी चीज़ें है वो सारी चीज़ें परफेक्ट होती है। अगर हम हमारे घर के अंतर्गत हमारी दादी से पूछे कि दादी हमें ये बताओ कि इस बार दिवाली कब आएगी, इस बार जो है होली कब आएगी, इस बार राखी कब आएगी, तो हमारी जो दादी है वो दादी बता देती है कि आज से पाँच दिन बाद में पूर्णिमा है और पूर्णिमा से इतने दिन बाद ये इस महीने के अंतर्गत हमारी राखी है। सटीक कैलकुलेशंस अगर वो कहेंगे कि पंद्रह दिन ये और दो महीने वो, तो दो महीने और पंद्रह दिन बाद में हमारी होली है। तो बिल्कुल इसी तरह से जो कैलकुलेशंस है वो सटीक कैलकुलेशंस बैठती है। ठीक है ना। यानी सारे नक्षत्र, सारे नक्षत्र हम कहे कि वो जो चलते हैं वो हिंदी कैलेंडर के अनुसार चलते हैं। ठीक है, अगर हम कहें कि दादी हमें ये बताओ कि जो सूर्य ग्रहण है ये सूर्य ग्रहण कब पड़ेगा, चंद्र ग्रहण कब पड़ेगा, तो वो हमारी दादी बताती है कि चंद्र ग्रहण उस तार उस दिन पड़ेगा, सूर्य ग्रहण उस दिन पड़ेगा। अब जो साइंस है वो साइंस अब कैलकुलेशंस करती है, तो आपको पता है कि हमारा भारत कितना पहले से ही आगे है। तो यहाँ पर साथियों।
ये एक गणना यंत्र की नींव रखी थी। अब एक देश है और उस देश का नाम है भाई साहब चीन। तो चीन के जो लोग हैं, चीन के जो लोग हैं, इन लोगों ने क्या किया रे कि ये जो गणना यंत्र है, इस गणना यंत्र में सुधार किया। चीन के लोगों ने, चीन के जो लोग हैं, इन लोगों ने गणना यंत्र में सुधार किया, गणना यंत्र में सुधार किया, गणना यंत्र में सुधार किया और उसे और उसे आसान बनाया, और उसे आसान, यानी उसमें जो पहले कैलकुलेशंस करने में प्रॉब्लम हो रही थी तो उसे आसान बनाया। कहाँ के लोगों ने? चीन के लोगों ने। आपसे पूछा जाएगा कि सर्वप्रथम गणना यंत्र की नींव कहाँ पर रखी गई, किस देश के लोगों ने रखी, तो आप कहोगे सर मेसोपोटामिया के लोगों ने और चीन के लोगों ने उसमें सुधार किया और उसे और आसान बनाया। साथियों आगे अगर हम यहाँ पर चलते हैं, ठीक है ना, आगे अगर हम यहाँ पर चलते हैं तो वो जो यंत्र है वो यंत्र कैसा था जिस पर चीन के लोगों ने उसमें सुधार किया, तो वो यंत्र था इस तरह का। देखो ये जो छोटू है ना, बिल्कुल ये गोलू, ये गोलू क्या कर रहा है, इसमें कैलकुलेशंस कर रहा है। और इसी जो यंत्र है, इस यंत्र का नाम क्या दिया था, अवेकस। उस यंत्र का नाम क्या दिया था साथियों, अवेकस। ठीक है, अब ये अवेकस क्या है, इसी के संबंध में हम यहाँ पर जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले है कि ये अवेकस है, इस अवेकस का जो आविष्कार हुआ वो आविष्कार कब हुआ साथियों, तो इसका आविष्कार हुआ था 600 वर्ष पूर्व, करीब 600 वर्ष पूर्व। और कहाँ पर, तो चीन में। चीन के जो लोग हैं, इन चीन के लोगों ने इसका आविष्कार किया। और चीन का एक वैज्ञानिक है, वो वैज्ञानिक का नाम क्या है, तो उसका नाम है ट्रीम क्रेमर। ट्रीम क्रेमर नाम के एक वैज्ञानिक है और इन्हीं वैज्ञानिक ने इस यंत्र को बनाया था। कौन सा यंत्र है हमारा, अवेकस। अवेकस होता कैसे है, एक लकड़ी का फ्रेम, इसमें ये तार लगाए और ये मन के डाल दिए और इन्हीं के माध्यम से कैलकुलेशंस करना प्रारंभ कर दी थी। साथियों ये जो अबेकस है, ये अबेकस का वर्तमान में भी यूज किया जाता है। अगर आपके छोटे भाई और बहन है, है ना, तो आप देखोगे कि उन्हें जो कैलकुलेशन से सिखाई जाती है, उन्हें कैलकुलेशंस किसके माध्यम से उन्हें सिखाई जाती है, इस अबेकस के माध्यम से कैलकुलेशंस सिखाई जाती है। तो कैलकुलेशंस करना प्रारंभ कर दिया था अबेकस से। तो साथियों यहाँ पर अगर हम बात करें कि नाम उन्हीं का ही होता है जो संघर्ष करते हैं, जो मेहनत करते हैं, ठीक है, और जो सभी लोगों के दिलों पर राज करते हैं। अब ये जो अबेकस है, ये अबेकस यानी काफ़ी हद तक इस पर कैलकुलेशंस होती है। और अभी कुछ दिनों पहले अमेरिका में एक सम्मेलन हुआ था और सम्मेलन में ये जाना गया था कि ये जो अबेकस है, इस अबेकस से वर्तमान में लगभग इस अबेकस को 24 लाख जो लोग हैं, ये 24 लाख लोग इस अबेकस का यूज करते हैं वर्तमान के अंतर्गत गणना करने के लिए। और वर्तमान में जो छोटे बच्चे हैं जो इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ते हैं, उनकी जो मैथ की बुक्स है, उस मैथ की बुक्स में भी जो कैलकुलेशंस की प्रक्रिया जो उन्हें सिखाई जाती है, वो कौन सी प्रक्रिया होती है, वो होती है इस किसके माध्यम से, इस अबेकस के माध्यम से। तो ये जो अबेकस है, इसी अबेकस को जब इससे कैलकुलेशंस करना प्रारंभ कर दिया था, तो इसी कारण इस अबेकस को कहा गया है, क्या कहा गया है, विश्व का प्रथम गणना यंत्र, विश्व का प्रथम गणना यंत्र, विश्व का प्रथम गणना यंत्र। आपको ध्यान में रखना होगा, आपसे पूछा जाएगा कि विश्व का प्रथम गणना यंत्र कौन सा है, तो आपको ध्यान में रखना होगा विश्व का प्रथम गणना यंत्र कौन सा है, अबेकस। अबेकस को किसने बनाया था, वैज्ञानिक है, उनका नाम है ट्रिम क्रैमर। कहाँ के निवासी है, चीन के निवासी है। ये जो अबेकस है, इस अबेकस को जो जापान के जो लोग हैं, ठीक है, जो जापान के लोग हैं, और जापान के लोगों को हम कहेंगे जापानी। तो ये जो जापानी है, ये जापानी अबेकस को, जापानी अबेकस को सारोवान के नाम से, जापानी अबेकस को किसके नाम से, सारोबान, सारोबान, सारोबान के नाम से। जापानी अबेकस को किसके नाम से, सारोबान के नाम से जानते थे।
या पुकारते थे। यानी जो जापान के लोग हैं, जापान के लोग जो जापानी हैं, वो जापानी अवेकस को किस नाम से जानते थे? अवेकस को सारोबान के नाम से जानते थे। आपको ध्यान में रखना है कि अवेकस जो है, अवेकस को जापान के लोग किस नाम से जानते थे? तो वो जानते थे किसके नाम से? सारोबान के नाम से। आगे अगर हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं कि ट्रिम क्रैमर कौन से हैं? भाई साहब ये है ट्रिम क्रैमर, ठीक है। ये कौन है? ये है हमारे ट्रिम क्रैमर और इन्होंने ही बनाया था। किसे बनाया था? अवेकस को। अवेकस को जो बनाने वाले जो वैज्ञानिक है वो कौन है? ट्रिम क्रैमर। आप इन्हें जान सकते हो। ये ट्रिम क्रैमर कहाँ के निवासी है? तो हमने जाना है कि ये कहाँ के निवासी है। ये एक चा, चाइना के वैज्ञानिक है, चाइना के साइंटिस्ट है। आगे अगर हम बात करते हैं कि इस अवेकस का जब यूज किया जाने लगा था उसके बाद में एक और नया यंत्र बना था और उस यंत्र का नाम है नेपियर बोन्स। उसका नाम क्या है? Napier bones. Napier bones एक नया यंत्र बना था और इस यंत्र का जो नाम था वो नाम क्या था? नेपियर बोन्स। और इस यंत्र को बनाया गया था 1617 ईस्वी के तहत। 1617 ईस्वी के तहत इस यंत्र को बनाया था और इस यंत्र का जो आविष्कार किया था वो आविष्कारक जो थे वो साथियों वो कौन थे? वो थे जॉन नेपियर। ये जो वैज्ञानिक है यही वैज्ञानिक थे, इन्होंने ही इसका आविष्कार किया और इसका नाम है जॉन नेपियर। ठीक है, इनका नाम क्या है? John Napier. जॉन नेपियर ने ही इसका आविष्कार किया था नेपियर बोन्स का। ये जो यंत्र है इस यंत्र पर क्या थे? तो इस पर कैलकुलेशंस की जाती थी। अब आप इस यंत्र को देखो तो इस पर ये अंक अंकित है, यानी कहाँ से कहाँ तक के 0 से 9 तक के अंक यहाँ पर अंकित है। तो इस पर ये जो नेपियर बोन्स है इस नेपियर बोन्स पर 0 से 9 तक के जो अंक है वो अंकित है, ठीक है। और इन्हीं के माध्यम से क्या की जाती है यहाँ पर, यहाँ पर कैलकुलेशंस की जाती है। अब ये जो नेपियर बोन्स है साथियों, इस नेपियर बोन्स को बनाया गया था हड्डियों से, इसे बनाया गया था हड्डियों से। तो ये हड्डियों से बना हुआ था। अब ये हड्डियों से क्यों बनाया गया था, इसका एक रीजन है साथियों, क्योंकि पहले के ज़माने में इन्हें लकड़ी से बनाया जाता तो लकड़ी क्या होती है, जल्दी ही खराब होती है, ठीक है। अब वो जल्दी खराब नहीं हो तो इसी के कारण इन्हें किन, किससे बनाया गया था, जो हड्डियां होती है उन हड्डियों से इस यंत्र को बनाया था और इसी यंत्र को जब हड्डियों से बनाया गया था तो इसी कारण इसका जो नाम है वो नाम तो नेपियर इस वैज्ञानिक के नाम पर रखा गया था, लेकिन इसका जो नाम है वो नाम क्या है, नेपियर बोन्स। यानी अगर हम बात करें कि इस पर कैलकुलेशंस किस तरह से की जाती है, तो साथियों ये जो कैलकुलेशंस होती है वो किस तरह से होती है मैं आपको यहाँ पर बताने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पर ये जो अंक है ये अंकित है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर जो कैलकुलेशंस है इस कैलकुलेशंस को करने हैं कि ये कैलकुलेशंस किस तरह से यहाँ पर की जाएगी। तो यहाँ पर हमारे सामने ये यंत्र इस तरह से, हमारा जो यंत्र है ये इस तरह से बना हुआ यंत्र है। अब अगर हम बात करें कि हमें इन फाइव सेवन जीरो वन टू को मल्टीप्लाई करना है किससे, एक से, तो मल्टीप्लाई अगर हम करेंगे तो वो किस तरह से करेंगे, तो यहाँ पर आप जान, आपको ध्यान में रखना होगा कि अगर हमें इस दो को, इस दो को अगर हमें मल्टीप्लाई करना होगा एक को, तो दो को जब हम एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर कितना आएगा दो, और लेकिन एक ही कॉलम और बाकी है तो यहाँ पर हम लिखेंगे जीरो। अगर हमें इस एक को एक से अगर मल्टीप्लाई करना होगा तो एक एंड यहाँ पर हम लिखेंगे जीरो, और इसको जीरो को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो आएगा। सात को एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो सात, यहाँ पर क्या आएगी जीरो। फाइव को अगर एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा फाइव एंड यहाँ पर क्या आएगा जीरो। अब ये जो प्रक्रिया है ये प्रक्रिया इस तरह से ही यहाँ पर चलती है, ठीक है। ये प्रक्रिया है, ये प्रक्रिया इस तरह से ही यहाँ पर चलती है। तो यहाँ पर जो सबसे पहले जो आया है वो क्या आया है साथियों, दो, दो के बाद में एक, एक के बाद में क्या आया है जीरो, जीरो के बाद में सात, ठीक है, और सात के बाद में पाँच। यानी हमारा जो यहाँ पर सबसे पहले दो, जीरो और एक कितना होता है, एक होता है। जीरो और जीरो कितनी होती है, जीरो होती है। जीरो और सात कितना होता है, सात होता है। पाँच और जीरो कितनी होती है, पाँच, और जीरो का कोई महत्व नहीं होता। तो इसका जो आंसर्स है वो आंसर्स क्या आया इस तरह, ये सब फाइव सेवन जीरो वन टू इस तरह से इसके आंसर्स आते हैं। तो आपको ध्यान में रखना होगा कि ये जो नेपियर बोन्स है, इस नेपियर बोन्स का आविष्कार कब हुआ था, तो सोलह सौ सत्रह ईस्वी के तहत। इसे बनाया किसने था, तो जॉन नेपियर नाम के एक वैज्ञानिक है, इन्होंने इसे बनाया था। इस पर जीरो से नौ तक के अंक अंकित है और ये हड्डियों से बना हुआ था। तो इस तरह से इससे कैलकुलेशंस करना, कैलकुलेशंस करना भी क्या कर दिया था, प्रारंभ कर दिया था। आगे।
जो है हम बात करेंगे, वो बात करेंगे हम कल की क्लास में। तो तब तक आप सभी को ऑल द बेस्ट. जय हिंद, जय भारत।